कि अच्छों कैसे हैं आप सब कि जल्दी से कमेंड करके बताओ मेरी यवाज आप तक कहुंच रही है क्या मैं दिखाईद पढ़ा हूँ बोलो और वन हेलो बिटा हाई क्या मैं बिज्वेल हूँ बच्छों साइसी यह ओके है कोई दिक्कत नहीं है ठीक है ठीक मचों टॉपिक अपने पढ़ रहे थे ठीडी पढ़ रहे हैं जैसे कि अपना ठीडी की क्लास चल रही है और इसकी पहले तीन चार ग्लासे हो गई हैं जो मेरे साथ ही नए है इस चनल को सब्सक्राइब भी कर लेंगे ससी केडी लाइव को और क्लास बन से इस चेप्टर को देखेंगे बहुत अच्छा से समझ में आएगा और ये टॉपिक बहुत ही इंट्रेस्टिंग है बहुत आराव राम से मैं कराया हूँ और जैसे कि आपके एक्जाम में कम से कम 5 से 6 कूशन्स इस टॉपिक से आते ही आ होगा तो आप इस पूरी टॉपिक को करिएगा उसके बाद अपने PYQ को करिएगा और देखिएगा एक भी सिंगल कूशन तुमसे बचेगा नहीं इस बास को आप विश्वास करिए और एक चेप्टर में सब पढ़के देखिए बास समझभारी वेटा प्रॉपर बे में प हो भी फ्रिव आप कोश्ट बीना किसी चार्ज के आप में साथ पढ़िये उसको आप किसी भी चैनल से जाके आप कंपेर कर सकते हो एक चप्टर पढ़ने के बाद में कि मैंने क्या कॉंटेंट आपको डिलेवर किया है और वहाँ पर भी किसी अननिय चैनल पर क्या कॉंटे चलो बेटा तो अपन जैसे की बहुत ही इंट्रेस्टिन टॉपिक पढ़ रहे थे ठीडी स्टेट लाइन की बात कर रहे थे मने आप से यही चर्चा गिया था जब भी आपको ठीडी स्टेट लाइन की कोशन निकाल ली हूँ तो आपको तीन चीज की रिकॉरिमेंट मिल पड पता होना चाहिए दूसरा पॉइंट उसकी डारेक्शन रेशियो या डारेक्शन कोशाइन पता होना चाहिए क्योंकि सभी डारेक्शन कोशाइन डारेक्शन रेशियो होती है लेकिन सभी डारेक्शन रेशियो डारेक्शन कोशाइन नहीं होती है इसकी चर्जा हमने क्लास नंबर थ्री में पहले से कर रखिए आप वहां जाके वीडियो देख सकते हैं जो मेरे साथ ही नहीं है और तीसरी कर सकते हो इसके बने डिटेल में चर्चा कर रखिए तो देखो पैटा आपके सामने कूशन से इसी कॉंसर्ट को और अच्छे से क्लियर करते हैं कूशन के माध्यम से तो देखो बच्चे क्या बोलना चाहा रहा है कूशन इफ एक्वेशन आफ इस्टेट लाइन बहुत अच् क्यास में कूशन हो गया था लेकिन एक फिर से में ले रहा हूं देखे दान से इक्वेशन आप इस्टेट लाइन है और इकल टू आई कैप माइनस जेक एफ और प्लेस जीरो के क्योंकि जनरल फॉर्म लिखना ज़रूरी होगा उससे बहुत फायदा आपको मिलेगा कभी के प्लेस का के कैप आ गया तो पहला पॉइंट आप से पुछाई ही गया है कि सर फिक्स पॉइंट ऑन दाई स्टेट लाइन और विच फिक्श्ड पॉइंट लाइन पासिंग थू मतला आपको बताना है कौन से पॉइंट से फिक्स पॉइंट से लाइन तुभारी पास कर वही है तो मेरे बच्चे बताना जो फिक्स पॉइंट होगा जो लेंडा जो परामिटर सोगा उसके साथ जो नहीं है उससे जो इंडिपेंडेंट होगा वही फिक्स पॉइंट होगा तो फिक्स पॉइंट की बात आएगी तिसका पोजिशन बेटर आएगा आई कैप माइन से भी लिखा जाएगा कोडिनेट के फॉर्म में 1-1-0 अपने पड़ा होगा ऐसे टूडी में जो पोजीशन वेक्टर होता है आप उसी को कोडिनेट के फॉर्म में लिख सकते हो चाहाँ ये लिखा हो चाहाँ ये दोनों बाते क्या होती है सेम होती है तो फिक्स पॉइंट मि रिख संवाब को बताना है तो लेमडा के साथ होगा वही तुम्हारा ड्रेक्षउन होगा तो कहोगur ड्रेक्ष् evaluated बच्रो बहुत आसानी से तुम बता रहे होगे सिम्पल बन जाएंगा 2-1 और बorang आयंगा जो बैरियेवल के साथ के साथ होगा जो मेंदा के साथ होगा जो अगर ड्यक्शन रेशियो पता है तो डी सी बहुत आसानी से बता बहुँगे क्योंकि बेटा जो डियार होता है उसी का युलिद वेक्टर डी सी कहलाता है आउए इन्युटर निकालेगे बेटा टू गए स्कुर्फॉर फोर फ्लैस मानस उन के स्कुर्फवाइर वन वन के स् सब्सक्राइब एक लाइन की कितने DC होती है दो DC होती है एक यहाली हो गई अब दूसरी जो DC कि मैं बात करूंगा माइन्यस से मैल्टिप्लाई कर दूँगा मानिस टू डिवाइड मैं अंडरूट आफ six one डिवाइड मैं अंडरूट आफ six minus 1 divided by under root of 6 ये दूसी DC निकल के आ चुकी है एक लाइन के दो DC होगे अब बहुत इंट्रेस्टिंग पॉइंट आपके सामने निकल के आ रहा है कि सर जनरल पॉइंट क्या होगा जनरल पॉइंट on the state line किसी भी state line के जनरल पॉइंट की बात करेंगे तो जनरल पॉइंट होता क्या है बात को समझें सर जो तुमारा position vector है r बोले तो जो moving point है जो variable point है on the state line उसी को simplify करने के बाद में जो coordinate बनेगा in terms of lambda वही तुमारा होता एक जनरल point होता है मतलब किसी भी state line पर एक जनरल point आपको मानना होगा तो उस जनरल point को क्या मानना जाएगा जो मैं अभी basic fundamental तुमको मैं सिखा रहा हूँ आपको ऐसे मानना है और यही point वारा एक जनरल point होगा आओ देखो कैसे सब equation आप state line आपके पास दे रखिए मैं इसको अच्छे solve करूँगा r vector equal to i i के साथ pair किया 1 plus का 2 lambda बेटा आगया i cap आगया यहाँ minus का मने lambda multiply किया minus lambda plus minus 1 minus का lambda j cap बना और यहाँ तो 0 हो गया यहाँ आएगा plus lambda k cap i hope clear हो गया जो equation आप state line थी तुमारे पास बेटा यह simplify होकर आगी जो r जो point p का position vector होगा बोले तो r vector हो जाएगा यही तुमारा general point है तो मैं general point की बात करूँगा तो कहोगे sir general point क्या होगा यही general point तुमारा आएगा जिसका नाम है pr pr बोले तो moving point तो लिख सकते हैं उसको बहुत आसानी से 1 plus 2 lambda कॉमा लिखोंगा sir minus 1 minus का lambda और कॉमा क्या हो गया lambda यह general point on the state line और lambda तुमारा all real number को belong कर रहा है lambda क्यों और real number आ रहा है अगर lambda की बनी तुम बदलते जाओगे और real number है 1,2,3,4 minus 2, minus 3 कुछ भी रखोंगे दुमिया का real number तो यह point P क्या होगा बदलता जाएगा और कहां पर बतलेगा यह state line पर ही रहेगा और यह बदलता जाएगा इसे अपन क्या बोलते हैं general point बोलेंगे तो आज यह बास से कोई तुम से पूछे general point on the state line बताओ sir तो बहुत आसाल होगा उसी equation को आप सिंप्ली भाई कर लोगे जो shortest form में जो निकल के आएगा उसी को क्या बोलेंगे बेटा general point on the state line बोलेंगे comment करके बताओ क्या सारे parameters, सारे functions आपको समझ में आए के नहीं आए please सभी लो comment section में बताओ मेरी प्यारी बच्चों अगला question देखो आपके सामने पेस किया हो जनल से सभी लोग देखो इस question को दाय दाय उड़ाएंगे मेरी प्यारी बच्चों इस question को बहुत आसानी से उड़ाएंगे बात समझो दे रखा equation आप state line क्या दे रखा है equation of state line इधर देखो equation of state line देखो ध्यान से equation of state line है तो equation of state line की बात करोगे तो r equal to beta तो क्या निकल दो r equal to 0 i cap plus 0 j cap plus 0 क्या बन जाएगा k cap I hope clear this point आगे लगा यहाँ पर बेटा मू लगा दिया है 2 i cap 2 i cap minus का j cap plus 3 k cap हो जाएगा क्या मेरी बाते समझ में आगी लोग को अपन सबसे पहले क्या करेंगे इस equation को एक standard form में लिखेंगे standard form क्या होगा बेटा ओ point जहां से line तुमारा pass कर रही है बोले तो fix point on the state line की बात करें दूसरा जो parameter के साथ होगा बोले तो parameter तुमारा या तो mu भी हो सकता है lambda हो सकता है t हो सकता है दुमिया का कोई भी parameter हो सकता है जो parameter के साथ होगा और direction ratio या direction cosine को represent कर रहा होगा i hope clear हो गया तो बेटा हो गई 0,0,0 अगर कोई भी स्टेट लाइन origin से पास करता है तो इसकी fix point क्या होगे बेटा origin हो गई तो पहला part आप से पुछा जा रहा है कि fix point on the state line तो कहोगे 0,0,0 तो बहुत आसानी से बताएंगे ये इसका fix point हो जाएगा origin क्या आएगा origin 0,0,0 क्या मेरी बाते के लिए रहोगी मेरी बाते के लिए रहोगी second point पुछा जाएगा आप से direction ratio बताओ भहिया जो mu के साथ होगा वहीं DR होगा direction ratio की में बात करूँगा direction ratio आएगा 2 minus 1 और 3 आएगा क्या मेरी बाते के लिए रहोगी अगला देखना तुमसे पुछा जारा कि direction cosine बता दो और direction अगर ratio मिल गया है तो direction cosine को बहुत आसानी से बता पाओगे इसके magnitude से divide कर दो 4 हो गया 9,4,13,14 आएगा 2 divided by under root of 14 minus 1 upon under root of 14 3 divided by under root of 14 1 DC आ चुकी है लेगिन आपको बता एक line की 12 DC होती हैं तो अगली DC के मैं बात करूंगा and लगा देता मेरे फ्यारे बच्चों तो आएगा minus 2 divide by under root of 14 plus 1 upon under root of 14 minus 3 divide by under root of क्या आएगा 14 आएगा क्या DC आ चुकी है बहुत बढ़िया अगला point तुमसे पूछा गया है कि sir इसका jungle point on the state line बताओ तो क्या करना है आपको अभी बताया बेटा equation आपको state line को बहुत आसानी से simplify करोगे जैसे तुम simplify कर लोगे जो आये कभी jungle point हो जाएगा आये solve करते हैं तो बेटा simple simple से ही निकल क्या आया 2 mu i कैप आ गया बहुत बढ़िया minus का mu j कैप आपको समझी में आ गया तो position vector आएगा पी का r vector आपके सामने आया 2 mu i कैप minus का mu j कैप plus 3 mu k कैप आया point के form में एक लिखना है तो आप इसी हर एक vector position vector एक coordinate के form में भी लिए सकते हो position vector को तो ऐसे लिखना है तो 2 mu minus का mu और आएगा कितना 3 mu आएगा यह general point आगया इसी को अपने बोलेंगे कितना बेटा general point general point on the state line on the state line एक state line पर general point करना है तो आप equation को solve करोगे जो निकल गया वही तुम्हारा general point हुगा comment करके बताओ क्या आपको सारी बाते क्लियर हुई कि नहीं हुई बोलो बच्चो बोलो जल्दी सब्सक्राइब रुक मिनी गुट इनिंग बेटा बाते समझी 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 में आगया सबको बाते पक्की पक्की वाई चलो comment करके बताओ समझी में आया की नहीं आया नेस्ट कूशन की तरफ बढ़ूंगा बेटा क्लियर हो गया सर बहुत बढ़िया बहुत बढ़िया चलो नेस्ट कूशन आपकी सामने इधर देखना इधर देखना कि अधर देखना आई होव मैंने पढ़ा के खदम किया अब कहानी क्या बताओगे सर्थ मेरे साथ जुड़िये देखिये क्या मैं बताने जागा आपको देखो दयान से बटा मैंने पिछली क्लास में आपको एक बात बताई थी इकुवेशन आप इस्टेट लाइन इन 3D इसके बहुत साई फॉर्म होते हैं पहले classification मैंने किया था बैक्तोरियल फॉर्म जो कि मैंने पढ़ा अच्छे से बैक्तेरियल फॉर्म में कैसे कैसे चीजे होती हैं सेकंड classification हुआ था Cartesian फॉर्म और Cartesian के बटा दो फॉर्म होते हैं एक symmetric form में zo wide of state line दूसरा is symmetric form या उसी को anti symmetric form भी बोलते हैं अब बात को आगे बढ़ाएंगे कार्टीसियन virus को लेकर क्थो बात करेंगे मेंपा कार्टीसियन फर्म को लेकर बात करने वाले हैं तो कहानी क्या है आपको मैं आहसास करना चाहता हूँ कि जो तुमने बेक्टर फॉर्म में equation of state line पढ़ी है, same equation of state line में partition form में आपको interlink करके दिखाने जा रहा हूँ, अगर आपको ये interlink समझ में आ गया और 100% में दावक साथ बोल ला हूँ, आपको जरूर समझ में आएगा बेटा, interlink जरूर समझ में आएगा कि कैसे में vector form से partition form में change कर रहा हूँ देखिए ध्यान से कहानी देखिए, आपके सामने शुरू करता हूँ, मारनो एक state line है, और vector form में ही पढ़ाता, इसकी equation लिखने के लिए कितने point चाहिए बेटा, तीन point चाहिए, पहला point एक fixed point जहां से state line तुम्हारी पास कर रही है, दूसरा इसका direction ratio, तीसरा इसके ऊपर एक moving point या board सकते हो, variable point आपको चाहिए, यह तीन बाते आपको पता है, तो equation आप state line बहुत प्यार से तुम लिख सकते हो, आईए इसी के माध्यम से partition form के हमसाईशी जो को derive करते हैं, look at the board, बेटा यही बताया था fixed point मालो, point एह है, इसका position vector आया a vector, I hope clear हो गया, लेकिन इसी बात को मैं और भी तरीके से लिख सकता हो, अभी बताया, किसी भी position vector को, अगर आपको coordinate form में लिखना हो, तो इसी को में लिख सकता हो, मेरे प्यारे बच्चो, x1, y1, z1 भी लिख सकता हो, यह दोनो point क्या होते हैं, सेम होते हैं, vector के form में आएगा, I cap, J cap, K cap, और इसी को coordinate के form में लि बतायों किस में बन जाएगा, coordinate form में बन जाएगा, यह इसी बात को ऐसे भी समझ सकते हो, बात को समझना, बिटा जो A है, A point को ऐसे लिखूं, आएगा, x1, i cap, बहुत बढ़िया, plus y1, j cap, plus z1, k cap आया, यह इसी को और भी अच्छे तरीके से लिख सकते हो, यह a point, x1, y1, z1 यह तीरों बाते सेम हैं, देखो यह vector form में आ गया, इसी का यह value के साथ दे दिया गया, इसी को अगर coordinate के form में लिखना हो, तो i cap, j cap, k cap को disappear करतो होगे, तो इसी point को ऐसा भी लिखा जाता है, जो बच्छे vector पढ़िया होगे, उनको पता होगा, कि सर हर एक position vector को एक coordinate के form में ल दोसरी point चीए मेटा है आपर, आपका direction ratio, मालो एक state line है, जो किसी भी वेक्टर के parallel है, एक वेक्टर होगे ये, मालो पी वेक्टर, अब पी वेक्टर के coordinate बोल दिये, अपने पी वेक्टर होगे, l, i cap, plus m, j cap, plus n, k, अब जड़ा बताना, अगर किसी भी line के parallel vector है, क्या बताओ line के DR पता है तुम्हें, तो कहोगे DR, direction ratio of line, direction ratio of line, बहुत आसानी से बताओगे, l, m और n हो जाएगा, क्या बाते के लिए रोगे, ये वेक्टर के फॉर्म में तुम्हें चाहिए, तो p call to l, i cap, plus m, j cap, plus n, k, यहाँ सब दो बाते मिल चुकी है, एक fix point, एक इसका direction ratio मिल चुक है, और तीसरा point आपके सामने, मैं रख रहा हूँ, इसको let किया जाएगा, एक variable point आगया, PR, या इसी को ऐसे भी लिखा जा सकता है, मेरे बच्चे, PR को, x i cap, plus y, j cap, plus z, k, या इसी को point मिल लिखना होगा, तो आएगा, x, y, z, क्या मेरी बाते समझ मैं, तीन point पता है, एक इक्वेशन आफ इस्टेट लाइन, उडाद होगे सर जी, बेक्टोरियल फॉर्म में पड़ा था, इक्वेशन आफ इस्टेट लाइन की आप बात कर रहे हो, हम तो बहुत आसानी से उडा देंगे, क्योंकि पता है, आर बेक्ट की वैलू दोगों क्या आगया, एक्साइक कैप, प्लस वाई जेकप, प्लस जेड, के कैप आएगा, इकल टू, एक बेक्टर, मलब पोजिसन बेक्टरा, प्वेशन पॉइंट ए, तो इसको तो लिप पाओ गए, एक्सवन आईके, क्या आएगा, एक्सवन आईके, प्लस य कैप, प्लस एंड, के कैप, I hope clear this point, क्या बता हुआ यह बेक्टर में इतनी चीज़े किये थे, नहीं किये थे, बेक्टर फॉर्म में सेम बाते किये थे, इसी बात को अपन किसमें करने जाने बटा, कार्टिशन फॉर्म में, कार्टिशन फॉर्म क्या है, अभी समझ में आ ज आई कैप हो गया, यहाँ में बात करूंगा, Y1 प्लस का लेमडा M, J कैप बन जाएगा, आगे मैं बात करूं, प्लस, J1 प्लस का लेमडा N, I hope के कैप बन जाएगा, I hope clear this point, क्या यहाँ तक कोई दिक्कत किसी बच्चे को, कोई डाउट नहीं सर्थ देखो, लूप अधर दि बरावर हो जाएगे, तो बेटा, I, I के कोफिशन, J, J के कोफिशन, K, K के कोफिशन, आपस में क्या हो जाएगे, बरावर हो जाएगे, तो देखो, अगले स्टेप में देखो, I, I के कोफिशन, यह, इसके बरावर हो जाएगा, J, J के कोफिशन, K, K के कोफिशन, सभी आप I hope clear, देखो ध्यान से देखना है बेटा, X equal to X1 plus lambda L आया, I hope clear हो गया, इसी प्रकार से Y equal to Y1 plus lambda M आयेगा, आयेगा बेटा यहाँ पर, Y equal to Y1 plus lambda M आयेगा, Similarly, Z equal to Z1 plus lambda N आयेगा, I hope clear this point, I hope clear this point, बोलो बच्चो पक्का पक्का, चलो बेटा ध्यान से देखना, ध्यान से देखना, ध्यान से देखना, ध्यान से देखना, अगले इस्टेप देखना, अपन देखो एक काम करेंगे, यहाँ से निकालेंगे lambda की value, इधा ट्रांसफर कर दिय तो X minus X1 equal to lambda L, this implies lambda equal to X minus X1 divide by N आया, बहुत बढ़ी है, शान्दा जवार्धा जिन्दा बात, आगे देखो, ट्रांसफर किया, Y minus Y1 equal to lambda M आया, this implies lambda equal to Y minus Y1 divide by M आ गया, similarly इसी प्रकार से बिटा, Z minus Z1 equal to lambda N आया, अब lambda की value निकालूँगा, lambda equal to Z minus Z1 divide by N आ गया, अगर तुम गौड फर्माओ, अगर तुम गौड फर्माओ, इसको equation 1, इसको equation 2, इसको equation 3 नाम दोगे, तो देखो, तीनो equations आपस में बरावर है का नहीं है, lambda की value देखो, सब जगा ब आरी है, अगर तीनो equations आपस में बरावर आरी मेरी प्यारे बच्चों, तो आपके सामने में लिखना चाहूंगा, तो आएगा देखो धारन से, X minus X1 divided by N, equal to Y minus Y1, divided by M, equal to Z minus Z1, divided by N, equal to क्या आगया, लेमदा, मेरे बच्चे, ये जो relation निकल के आया है, ये जो relation निकल के आया है, इसी को बोलते है equation of state line, क्या बोलते है, equation of state line in cartesian form, in symmetric form, बहुत अच्छे, क्या बोलेंगा सर, बात को समझेंगे, बहुत बहुत बहतरी सांदार जबारता जिन्दावाद, इसी को बोलेंगे मेरे बच्चे standard, क्या बोलेंगे सर, standard, standard equation, standard equation of state line, standard equation of state line in Cartesian form, Cartesian form, standard equation of state line in Cartesian form, क्या किसी बच्चे को कोई doubt है है यहां तक, comment करके बताना साथ, यह निकल के आया है, equation of state line in Cartesian form, बोलो, बाते पक्की पक्की, बोलो अच्चो, आगे बड़े, अब इसी कोपन क्या करेंगे, जेनरलाइस करेंगे, देखो धान से देखना, इतना क्या मुझे करना होगा गया, अब तुम्हें इस मन में doubt आ गया, किस वर आपने ब्यक्टर से स्टार्ट किया, कार्टिशियन में ले आए, क्या मुझे इतना सब्सॉल परना होगा गया, नहीं नहीं बटा, इतना नहीं करना है, अब यहां से अपनाएंगे, अपना इस्टेंडर फारोला, इस्टेंडर रूप अपनाएंगे, कुछ पैरे मिल्टर से बताऊंगा, सिधर खट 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 आप उड़ा ले जाओगे, क्या मेरी बात एक क्लियर है, क्या मेरी बात एक क्लियर है बच्चो, आगे देखो दान से देखना, अब देखना ध्यान से मेरी प्यारे बच्चो बात को सबचना, कहानी कुछ इस प्रकार से है, इकमेशन आप इस्टेट लाइन देखना, इसी क y1, z1 से pass कर रही थी इसके direction ratio था lm और n direction ratio से मिलके जो बना vector था li cap plus mj cap plus n k cap था तो देखो अभी भी क्या चीज़े आएंगी इसी बात को धिहानिक रखके मैं generalize करने वाला हूँ बात को समझना मेरे प्यारे बच्चो देखो धिहान से अगर देखना बात को सबस्ना बेटा यहां पर जो आया जो fix point थी x1 y1 और z1 है तो देखो क्या आ गया x1 y1 और z1 हो गया और direction ratio तुम देखो गे L हो गया m हो गया और n हो गया यह सब इनकी क्या हो जाएंगी डियार हो जाएंगी बोलू तो direction ratio आप इस्टेट line lmr n बन चुकी है अगर जो fix point होगा वो variable में से variable point में से माइनस हो रहा होगा x1 y1 और z1 और lambda तुम्हारा क्या है एक parameter है तुमको पता एक और यह number है क्या बात समय में आगे चलो आगे देखो इसी को अपन जर्रलाइज कर रहे हैं बात को समझेंगे बहुत अच्छे तरीके से इस टेंडर्ड एक्वेशन आप इस्टेट लाइन इन काल्टेशियन फॉर्म और कौन सा फॉर्म में में बच्चे सिमेट्रिक फॉर्म है तो बात को समझेंगे देखो बटा कुछ बात हैं आपको बताओंगा जो आपको बहुत most important रहे ध्यान देना क्या ध्यान देना आ है क्या ध्यान देना बात समझेंगे ने जब कोफिशेंट of variable coefficient of variable variable बोले तो X, Y and Z must be one must be one आपको क्या करना है मिरे बाई और देखो कि हर जगा क्या कर रखा है देखो यहां पर one कर रखा है must be one coefficient of X, Y, Z must be one पहला point clear हो गया पहला point clear हो गया coefficient of X, Y, Z must be one दूसरा point आपको ध्यान रखना है जो तुम्हारा यह जो तुम्हारा variable और fixed point आपस में separate होना चाहिए बेटा minus sign के साथ इसके बीच में minus आना जरूरी है इसके बीच में minus आना जरूरी है negative sign के साथ यह separate होना चाहिए उसके बाद अगर यह दो point follow कर रहे हो तो यह दो point follow करने के बाद में तो जो नीची आएगा बेटा जो denominator में आएगा A B और C आया यह इसकी क्या कहा है कि बादा direction ratio का लाएगा तो पूछा जाए direction ratio क्या होगा तो कहोगे मेरे प्यारी बच्चो A B और C मतलब Cartesian form में क्या denominator में Cartesian form में कोई state line लिखी गई है उसके denominator में जो लिखा होगा ओ क्या होगा direction ratio होगा लेकिन direction ratio तभी होगा जब सभी का coefficient क्या आएगा बेटा 1 होगा coefficient of x, coefficient of y, coefficient of z ये 1 होगा और जो constant term होगा x1, x2, x3, x1, y1, z1 ये आतस में मानस sign साथ क्या होना चाहिए separate होना चाहिए तो तब जो denominator का part होगा और direction ratio कहला हैगा तब पहला point ये किया coefficient 1 दूसरा point separation with negative sign तो कोफी जो नीचे वाला होगा वो तमहां direction ratio कहलाएगा दूसरा point fix point on the state line भीया जो state line है जहां से पास कर रही है उसके उपर fix point कौन सा है तो मेरे पच्चे x1, y1, z1 fix point हो जाएगा तो fix point के अगर मैं बात करूँ तो कहोगे x1, y1, z1 हो जाएगा बास समझ में आ गया बास समझ में आ गया यहां तक direction cosine की बात करोगे तो direction cosine बहुत आसानी से बता पहोगे a इसका magnitude under root of a square plus का b square plus का c square v divide by under root of a square plus b square plus c square c divide by under root of a square plus b square plus c square यह इसकी निकल क्या है dc एक dc और होगी minus से multiply कर दोगे तो आएगा minus a divide by under root of a square plus b square plus c square और तीसरा आएगा minus कसी अंडर root of a square plus b square plus c square और तीसरा आएगा minus कसी अंडर root of a square plus b square plus c square बताओ यह सब point के लिए हुआ कि नियों बेटा बाते के लिए हो गया बहुत अच्छे बेटा बहुत अच्छे चांदार बात यहां तक समझ में आ गयी बोलो अ कमेंट करके बताओ से में लो बहुत अच्छे बेटा पॉन बहुत अच्छे ठीक है अगे बढ़ू अब मैं बात करूं को जनरल पॉइंट ऑन दा स्टेट लाइन जनरल पॉइंट ऑन दा स्टेट लाइन कैसे निकालोगे तो मैं पता जो मोबिंग पॉइंट होता है जो वर्यवल पॉइंट होता है वह जनरल पॉइंट होता है तो सेम का में इसके रहे करेंगे तो जनरल पॉइंट कैसे निकालोगे इधर देगो एक्वेशन में लिखूंगा का X-1 का दिवाइड बाई A एकट shimmer टू Y माननस Y1 डिवाइड बाई ब्री कि जडट माने में जड़ वन डिवाइड बाई सी कल टू लेंडा क्रोस की मर्टिप्लाइ अब ठीक है तो अपने बात किया X-1 divided by A equal to Y-1 divided by B Z-1 divided by C equal to क्या बने गया लेम्डा बने गया आप इनको इनके साथ कपल करोगे लेम्डा के साथ y को भी lambda के साथ और z को भी lambda के साथ इससे क्या आएगा x, y, z की value आएगी जो x, y, z की value आएगी वही तुम्हारी क्या हो जाएगी मेरे प्यारी बच्चो general point हो जाएगा x minus x1 divide by a equal to ka lambda solve किया x equal to x1 plus a lambda आया इसी प्रकार y minus y1 divide by v equal to lambda solve किया y equal to y1 plus lambda b आएगा z minus z1 divide by c equal to ka lambda मेरे बच्चो z equal to आएगा z1 plus lambda c x, y, z की जो भी आएगी value इसको नाम देंगे point p x1 plus lambda a, y1 plus lambda b z1 plus lambda c ये तुम्हारा आया general point on the state line general point general point on the state line on the state line क्या मेरी बात यहां तक समझ में आ गया comment करके बताओ बेटा क्या मेरी बात आपको समझ में आ गई general point आपको समझ में आ गया बेटा बोलो, बोलो ध्यान से, पक्का, बहुत अच्छे, सांदा बेटा, आगे देखना ध्यान से, आगे बढ़ो, क्या आपको Cartesian form clear हो गया, क्या आपको Cartesian form clear हो गया, बोलो, बहुत आसान है, अपने जो काम बेक्टोरिल फॉर्म भी किया, सेम डिक्टो काम क्या करेंगे, Cartesian form और symmetric form में करेंगे, जैसे कि, fixed point जहां से pass कर रहा था, x-x1 divided by y का direction ratio equal to y-y1 divided by direction ratio, z-z1 divided by direction ratio equal to, एक variable अवलब की parameter, लेमडा लगा सकते हो, क्या बात है के लिए, आगे बढ़ो, चल, next देखना, देखना बैटा, आपके सामने कूशन्स मने रखा, अगर ये कूशन्स का तुम जवाब देते हो, तो अभी तक तुमने जो Cartesian form पढ़ा है, उसका हर एक fundamental, हर एक कूशन्स केलियर हो जाएगा, बासमझवारी बैटा, ये कूशन्स मैंने इसलिए लगा रखा है, जितने parameters मैंने आपको बताए हैं, उस सबको अगर फॉलो करते हो, ये कूशन्स हो भी जाएगा, आओ देखो ध्यान से कैसे, कूशन्स दे रखा x plus 1, मैंने आपको बताया पहला point, dr निकालने से पहले, fix point जहां से state line पास कर रही है, उसको बतलाने से पहले, आपको coefficient of x, y और z1 होना चाहिए, पहली बात, दूसरी बात, जो constant number है, मलब कि fix point जहां से line पास कर रही है, जो x, y, z होगा, उसमें से minus होना चाहिए, आई इस काम को पुरा करते हैं, तो coefficient of x1 आपको दे रखता है, इसको मैं लेकूंगा, x minus of 1, divide by 3, आई होग क्लियर हो गया, बेटा यहाँ, coefficient of y1 नहीं है, coefficient of y को 1 बनाओंगा, तो 2 common ले लूँगा, तो होगया 2, common आगया, y minus 3y का 2, divide by आएगा 4 मेरी बच्चे, और इसको रखोगे बेटा, minus का 1 है, बेटा, z का coefficient minus 1 है, minus 1 common ले लोगे, तो यहाँ आएगा z minus का 4 मेरी प्यारे बच्चो, divide by का 1, equal to lambda, कहाँ नहीं समाजी बाई, अब यहाँ भी गरेंगे, x minus, minus of 1, divide by 3 आएगा, इस 2 से, यह 4 cancel out होगे, यह minus को यहाँ भेज सकता हूँ, बहुत अच्छे, equal to y minus 3 by 2, divide by 2 होगा, minus नीचे भेज दोगे, तभी coefficient 1 बनेगा, z minus 4, divide by minus का 1, equal to lambda आगया, अगर मेरी कहाँई, अगर मेरी राम कहाँई तुमको समझ में आई हो, अगर मेरी राम कहाँई तुमको समझ में आई हो, तो बताओ सरहाँ सरह समझ में आया कि नहीं आया, बोलो सभी बच्चो ध्यान से बता रहा, क्या मेरी राम कहाँई तुमको समझ में आई बोलो क्या मेरी एक कहानी आपको समझी मैंने जैसे इसको इस्टेंडर्ड फॉर्म में लिखा है क्या इस्टेंडर्ड फॉर्म में आप लिख पाओगे अगर इस्टेंडर्ड फॉर्म में लिख पाओगे उसके बाद तुम्हारा कमेंट सेक्षन में एंसर आर्टोबेटिक आ रही है तो सिंपल सी बात आएगा मैनेस वन ठीवाइटू और फोर सेपस कर रही है तो कहोगे माइनस का वर रोट लो जो भोले तो फोर से पास कर रही है इसका मतलब इस्टेट लाइन जो हो एक फिक्स पॉइंट से पास कर लिए और यह डारेक्शन रेशियो आफ लाइन बहुत ही आसान अब तो डारेक्शन रेशियो तुमको बता है जो नीचे वाला होता है तिनॉम्मेटर वाले तो आएगा 3 तू और माइनस का वन आ गया या गैस का डियार कि डीसी पुछा गया डायक्षन को साइल बताओ डायक्षन को साइल बहुत ही आसार हो गया तो डीयार मिलने गवार डीसी का कोई रोल ही नहीं इसका मेनिटूट आएगा 9 प्लंस 4 कितना आएगा 13 फोर्टीं तु डीवाइड रोट अफोर्टीं बनेगा तो डीवाईड बंडर रोट रूट आएगा वन डिवाइड बाई अंडर रूट आफ 14 क्या बताओ डीसी आया परिया बोलो आगा डीसी आसानी से आया पुछे जन्रल पॉइंट बता दो जन्रल पॉइंट ऑन दा इस्टेट लाइन की बात कर दो बहुत आसा कैसा मजाद कर रहे हो सर इसको सॉल करके एक लेंडा से इधार आया तो एक्स इकल टू माइनस वन प्लस थ्री लेंडा एक पॉइंट यह आ गया दूसरा आएगा मेरे प्यारे बच्छो वाई कल्टू देखो टू मल्टिप्लाई के लेंडा से तो टू लेंडा हो गया फ्री बाई टू इधार ट्रांसफर हो जाएगा थ्री बाई टू प्लस का टूलेंडा आएगा जएड़ इकल्टू इधार आएगा माइनस लेंडा प्लस का फॉर माइनस का लेंडा तो इसको धान्स देखो जो पॉइंड पी होगा तुमारा यही तुम्हां जंगल 어렵ज जंग पोइंट आया एक्स कोог्णलाइट य कूशन नहीं है समझो द्यान से बिटा कूशन तो है नहीं है देखो द्यान से एक पॉइंट है यह आपर इस पॉइंट को मैं एक्स्प्लेन करता तुमको देखो बेग्राम लालो इधर देखो जैसा मैं तुमको पढ़ा रहा हूँ न यह content बेटा पाओगे नहीं तो मर्जी टॉपिक पढ़के तुम देख लेना बास समझ माया आपको एक रेक्षर पढ़ना पढ़ेगा चाहाए अभी पढ़ लो चाहाए बाद में पढ़ोगे सब्सक्राइब क्या बोला सर बास समझ लो बहुत बढ़िया बात बोला है क्या बात बोला है एक एक्वेशन आफ इस्टेट लाइन बताओ एक्वेशन आफ इस्टेट लाइन बहुत अच्छे एक्वेशन आफ इस्टेट लाइन की बात कर रहा है हाँ एक्वेशन आफ इस गिवेर है पहले इस लाइन पे फिक्स पॉइंट तो देखो पॉइंट ए हो गया एक से हैं आप से बहुत ही इंट्रेस्टिंग बात बताई थी किस सब अगर आपको अगर आपको एक्वेशन आप इस्टेट लाइन लिखना है एक ठिक्स पॉइंट चाहिए एक डियार चाहिए एक मुविंग पॉइंट अपने आपसे मान ही ले जाओगे तो फिक्स पॉइंट एक नहीं दो दो की वेन है दोनों में से जो मर्जी ओव यूज़ क आने गा यह डाक्शन इस्यों आगया तो डारेक्शन इस्यों हो गाया तुम्हारा एभी बेक्टर अगर तो पॉइंट गिबन है तो बेटर आ जाएगा आसानी से आजाएगा और एक्स टू माइनस एक्सवान आइक प्लस य तू माइनस वाई वन जेक एप्लस जेड़ बोले कि डारेक्शन रेशियों आ गया बहुत बढ़िया सांदा जवाद अजन्दवाद और फिक्स पॉइंट की बात करोगे तो कहो कि फिक्स्ट पॉइंट कवन है सर तो फिक्स्ट पॉइंट आपके सामनी आ जाएगा सर फिक्स पॉइंट ऑन दा स्टेट लाइन एभी ह एक वेशन आप इस्टेट लाइन लिखना है एक अधर देको और एक्स माइनस एक्स वन यह वाला फिक्स पॉइंट पकड़ा डिवाइड बैड डारेक्शन रेशियों डिवाइड बैड आक्सने सर गितना आएगा एक्स तू माइनस का एक्स वन अरे बोलो या नहीं समझी में आ रहा है आपको तो यहीं बियार समय में आगए को दियार igmatल्ट वाइगा। तुमें समें आए हैम एक्स तू माइनस एक्स वन कॉमा उएक्स टू माइनस वाई-18 बैश्ट देख आप ठीको गहिए उप के अब में लीकुंगा मैं गुएंग आफ कि ऍटेट लाइग एक्सटो तो डिएट प्लेस्प गाई न्यकोरitu आपसे लेमडा लगाओ लेमडा एक परामेंटर है और फूर अर्रीज लें पंगा आ गया, symmetric form में आ गया, जब दो fixed point given होंगे, equation आ फिस्टेल लाइन आ गया, इस equation को और भी तरीके से लिखा जा सकता है, कैसे सा, fixed point अब की बार B point को ले लिया, तो, x-x2, dr, x2-x1, equal to y-ka y2, divide by y2-y1, z-z2, divide by z2-z1, equal to lambda लगा दो, ये भी equation आफिस्टेट लाइन है क्या, हाँ, उसी, उसी, दो point से पास करने वाला, इक्वेशन आप इस्टेट लाइन ये भी है क्या मेरी बात समझ में आ गई क्या मेरी बात समझ में आ गई बोलो और इसर आ गई इक्वेशन आप इस्टेट लाइन लिख लिया सवाल आपके सामने हैं सवाल आपके सामने हैं बात समझें बात समझेंगे थिखे देखिए यह पूंट अगर आपको समझ मिहां गया ना तो पूशन कैसे उड़ाए जायेगा और fundamental मेरे साथ देखो अगर fundamentals तुमारे clear हो गये है तो कूशं मेरे साथ देखिए आ यह देखे कूशं कैसे उड़ाए जाएंगे कूशन देखो बेटा and B on the state line find the general point on the state line बहुत बढ़िया 8 state line है इसके उपर 2 fixed points दे रखे है point A है point A है 1, 2 और 3 and point B is minus 1 0 और क्या आएगा से बनाएगा equation of state line की बात कर रहे हो हाँ equation of state line भहिया चाहिए क्या इसका DR चाहिए DR के लिए बनेगा AB वेक्टर आप B भी बना सकते हो कोई कसम नहीं खायो AB वेक्टर आएगा minus का 2 I कैफ minus का 2 J कैफ और यहाँ पर आएगा plus का फोर K कैफ आजाएगा क्या मेरी बास समय वाया तो DR चाहिए तो DR तो सीदे सीदे आ गया equation आप state line से minus 2 minus 2 और फोर आ गया equation आप state line लिखना बहुत ही आफार है fix point में चाहिए एक्स माइनस का बन डिवाइड बाइड बाइड यार माइनस का टू को ले न हो प्य क्स लिए स्टीट लाइन आगे अगर मनना भरे तुमारा कहूगा proven को और और हो मेरे लिख सकता हो है विख्स पॉइंट बी ले लो एक्स माईनेस च्ट ऑधा यहां पर ठीक है डारेक्शन रेसेई उ की आएगा मैएनस का टुए आएगा इकल टू वाई माई झीरू डिवाईड बाइद माइनस का tu का दो एक कल्टो जयड माइनेस का 7 डिवाइड बाई आएगा मिरे बच्चे 4 आएगा कह एक कल्टो लगा दो म्यू कोई ज़डुई नहीं कसम नहीं खाएं कि हमेशा लेमडा का लेमडा की तुम गुलामी कर रहे हैं हमेशा लेमडा लगा औहोगे तभी तुम्हारा एंसर आएगा बेटा म्यू ही लगा सकते हो बस एक परमेटर होना चीए म्यू बिलॉंग टू और रियल लंबर हो गया है क्या मेरी बात समझ में आई बच्चो थोड़ा थोड़ा बोलो सर समझ माया आगे देखो बैटा नेक्स्ट नेक्स्ट देखेंगे क् कूशन देखना कूशन देखना बहुत बढ़िया वड़ा बहुत बढ़िया सान्दार ठीक है बात एक गिलिए रहे तीक है अगला कूशन देखें हाँ कूशन नहीं बटा पॉइंट है इस पॉइंटक आपको धिकान से परना है और समझना है इन सब पॉर्इंट पर सवाल आये हुए हैं देखेंआ एक्वेशन आप स्टेट लाइन परालल टो दा क्सी पहला है एक्वेशन आप स्टेट लाइन पराफल Glück kid लाइन परांर टो दा एक्स एक्सिस पैरलेल टो दा एक्स एक्सिस एंड पासिंग थ्रू पॉइंट एक्स वन वाई वन जेडवन बात समझू मने आपको पढ़ा रखा है बता रखा है कि एक्वेशन आप स्टेट लाइन आपको चाहिए तो आपको मेरे बच्चे दो बात का पता होना मस्ट है एक फिक् एक्स एक्सिस के पैरलल है inks कि डिशी निकालोगे क्या निकालोगे दी सी निकालोगे तो तुमको बताया था मैने डिसी एक्स एक्स क आ अई का सीदे सीदे 1,0,0 ऑ distortion को पता 100 DC एकDR भी होती है तो दशावेशन गया फिक्स पोईंट रखानोग है सर फिक्स पॉइंट और इस्टेट लाइन इसकी बात करेंगे फिक्स पॉइंट और इस्टेट लाइन गिवेर है एक्स वन वाइन और जड़ वन गिवेर है उठा के यहां पर रखेंगे सीधे-सीदे एक्स माइनस का एक्स वन डिवाइड वाइड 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 वा बात समझें और यहांसे दो बहुत ही इंट्रेस्टिंग ट्रेक्ट बताने जा रहा हूं देखना ध्यान से एक बच्य बताना इकवेशन आप स्टेट लाइन प्राइल्स to the X एकुंस अ अगर किसी भी एक्सिस के पैरलल है मालों x-axis के पैरलल है तो यe-axis आप जेड़ x के साथ परपेंदिकुलर होगी मैं लाइन क्या होगी 5 है एक्स-axis के पैरलल है तो वाइन दिडिक्टबरोगी परपेंडिकुलर होगी अगर इक्वेशन आप इस्टेट लाइन लिखना है इन कार्टिशन फॉर्म में जिसके साथ परपेंडिकुलर होगी लाइन लाइन जिसके साथ परपेंडिकुलर होगी उसके डारेक्शन रेशियों के नीचे क्या आएगा जीरो आएगा तो देखो y और z के साथ परिपेंडी कुलर है तो आ गया line line ये trick है ये trick है धांस देखना line जिस भी जिस भी axis axis के साथ जिस भी rist Kat परपेंडी कुलर होगी परपेंडी कुलर होगी होगी उसके नीचे उसके नीचे जीरो होगा उसके नीचे क्या होगा जीरो होगा अगर ये चीजे हैं तुम बहुत आसाई से उल्टा पकड़ पोगे जैसे एक्वेशन आप इस्टेट लाइन ये दे रखिए तुमसे पुशा जाए कि सर बताओ यह equation आप state line क्या represent कर रही है तो कहोगे सर Y की नीचे 0 है Z की नीचे 0 है तो यह line Y और Z के साथ perpendicular है और जिसके नीचे 1 होगा क्या लिखा आमने बिटा जिसके नीचे 1 होगा मैंने क्या बोला जिसके नीचे नीचे 1 होगा जिसके नीचे 1 होगा उसके parallel होगा उसके parallel होगा तो X के नीचे 1 है X के साथ क्या होगा parallel होगा क्या मेरी बात समझी में आ गई बोलो बच्चो धान से देखना अगला देखो next point क्या बोलना चाहरा है बहुत ही बहतरी इधर देखो आक कर द usted अभ एक्स एक्सिस की बात कर रहा है अच्छो को स्पुशिट लोगे थि तर अच्छ और पुश लोगे कहा निक खळब हो जाएगी सिस्याफ ङतर अच्छ लुफछ से मैरे बत्चे ऐब भात बताना आर्ट प्यु क्या क्यों बता सकते हो क्या ऐसप्लोर मलच हाँ बिल्कुल अगर बात एक्सिस कियाएगी तो एक्सिस हमेशा ओर जीन से तो अवसे पास करेगी किसे पास करेगी ओर जीन से तो इस बात को कूशन में नहीं बोलेगा कि ओर जीन से पास कर रही है एक्सिस यह एंडरेश्टूड है यह कॉमें से आपको पता होना चाहिए तो फिक्स पॉइंट इससर लेटर आ गया मेरे बच्ची एग्स पॉइंट सिधे निकल के आ गया ओर जीन आ गया बोले तो 0,0,0 तीनो एक्सिस के लिए आए जाएगा बात आती है डीसी की एक्स एक्सिस के डीसी आएगी 1,0 और 0 आएगी equation लिखनी है x-0, divide by 1, y-0, divide by 0, z-0, divide by 0, equal to lambda लगा दोगी equation of x-axis आपके सामने आया, आई वो आपको बहुत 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 बेहतीन तरीके समझ में आया होगा x-axis y और z के साथ perpendicular उसके नीचे क्या लगा दिया? जिरो लगा दिया, X-axis खुद X साथ parallel हो जाएगी, X-axis, खुद X-axis साथ parallel हो जाएगी, इसके नीचे वन आ गया, बास समझ मा आ गई, अगला पॉट्ट यह देखो बहुत ही इंट्रेस्टिंग, इकवेशन आफ लाइन, फुच पार्लेल टू दा, Y-axis एंड, पासिंग थू तू दा पॉट्ट, X1, Y1 और Z1, इसको आप कट कर ले न, इस इज एक्स वन, Y1 और Z1 दे रखा है मेरे बच्चे, X1, Y1 और Z1, तो बात समझे धान से, सिंपल सी बात है, X-X1, या Y के पार्लेल है, तो X साथ पर्पेंडिकलर होगा, नीचे 0 लगा दूँगा, इकवेशन आप स्टेट लाइन, पासिंग थू पॉट्ट, X1, Y1, Z1, अगला पॉट्ट दे देखो, नेक्स्ट पॉट्ट, इकवेशन आप Y-axis, सेम प्रकार से सवाल, तो बहुत आसानी से उड़ा पाओगे तुम, इकवेशन आप Y-axis, तो बहुत आसान है, X-0, डिवाइड बाइड बाइड जिरो, य-axis, X और Z दोनों के साथ परपेंडिक कुलर होगी, उसके नीचे 0, Y-0, डिवाइड बाइड बाइड वन, Z-0, डिवाइड बाइड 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 जिरो, इकल टु टी लगा दो, और T तुम्हारा parameter हो गया X belongs to all real number क्या मेरी बात समझ में आई की नहीं आई जल्दी से comment करके बताओ जल्दी से comment करके बताओ मेरी बात समझ में आई की नहीं आई बोलो बहुत बढ़ी है बटा आगे देखना द्याल से next point देखेंगे इधा equation of state line which parallel to the Z axis Z axis के parallel है इस बात and passing through point X1 Y1 Z1 तो बहुत आसान तरीके से उड़ा देंगे question को देखो ऐसे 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 Z के parallel है था X और Y के perpendicular X minus X1 divide by 0 Y minus Y1 divide by 0 equal to Z minus Z1 divide by 1 equal to लगा दो मेरे भाई K और K तुम्हारा parameter है K belongs to all real number बास समझ मैं अगला देर equation of Z axis की बात करूँगा Z axis की equations क्या होनी वाली है बास समझो तो Z axis का fix point कहां से पास कर रही है origin से पास कर रही है ये तो पता चल गया origin आएगा 0, 0, 0 सभी axis और जिन से अवस से पास करेंगी तो आसानी से लिखोगे X minus 0 divide by 0 Y minus 0 divide by 0 Z minus 0 divide by 1 equal to beta T T is parameter and T belongs to all real number I hope clear वो गया है बाते समझाए चल आगे देते बहुत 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 इंट्रेस्टिंग राम कहानी है इसकी equation of state line किसकी मैंने बात किया equation of state line इसमेट्रिक फॉर्म इसमेट्रिक फॉर्म इसमेट्रिक फॉर्म में equation of state line in asymmetric फॉर्म बात सबजना सब्सक्राइब यह भी state line की इकुशन है मने प्रॉमिस किया था कि partition दो part में divide होगा एक symmetric होगा एक asymmetric होगा तो symmetric अपने पढ़ा के खदम कर दिया और तुम्हें समय में आवी गया यह क्या है asymmetric form तो asymmetric क्या होता कैसे पहचानेंगे कहानी क्या है इसकी इसकी राम कहानी समझा दो जैसे x इकल टू a y plus b दे रखा है a y plus b दे रखा है and z equal to c y plus का d given है z equal to c y plus d given है दोने equation में देखो बेटा तो मैं देखने में समझ नहीं आ रहा होगा यह क्या है यह एक ही straight line है कैसे देखो जाल से देखना अगर तुम दोनो equation में देखोगे गवर से यहां भी y है यहां भी y है दोनों को आपस में इंटर लिंक करने के लिए कोई ने कोई एक parameter common होगा हमेशा एक symmetric equation में हमेशा कोई ने कोई एक parameter क्या रहेगा हमेशा common रहेगा तो common क्या है यहाँ पर y ऐसे x भी हो सकता है z भी हो सकता है कोई कसम नहीं खाया हमेशा y भी common रहेगा लेकिन एक जरूर common रहेगा तो मैंने क्या बोला y की value यहां से निकाल दो तो कहोगे y कल्टू मेरे प्यारे बच्चो x माइनस कभी divide by a आया यहां से y निकाल दो कहोगे y कल्टू z माइनस d divide by c और तुमको पता दोनों इक क्वेशन बराबर होगी क्योंकि यहां भी y यहां भी y लिख सकते हो x माइनस b divide by a इक कल्टू y y को ऐसा नहीं लिखेंगे ठीक पेटा इसे रंगे हाथ नहीं लिखेंगे y माइनस 0 divide by 1 लिखेंगे इज़त के साथ लिखना है बकैती नहीं कटनी है उठा ले जाएगे घर में गुसके नाम क्या है z माइनस d divide by c अपने आप से मन करे जो मर्जियों लगा लो parameter mu और me belongs to क्या आगे all real number मेरे प्यारे बच्चों अब देखना तुम धान से क्या देखोगे धान से इधर देखना ये कौन से फॉर्म की equation आप state line है क्या तुम बता पाओगे क्या equation आप state line कौन से फॉर्म की है क्या तुम बता पाओगे बिल्कुल बता पाओएंगे कहोगे equation of state line जो आप निकाले हो सर न ये किसका है बोलो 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 नहीं तुम बोलो तो कहोगे equation of state line equation of state line in symmetric form कौन से form symmetric form हाँ तुरू कहां से किया था asymmetric से पहुच कहा गए symmetric पे एकदम सही बात मतलब मुद्दे की वाद ये है कभी भी asymmetric में कोई काम अपन नहीं करते हैं asymmetric form का अगर कोई भी equation आपके पास आती है तो आपको जो common parameter होगा उसकी value निकाल के equate कर लेना अग जैसे तुम equate करोगे ना बाबु भी या बाबु भी या धान से सुनना जैसे तुम equate करोगे तुम्हां तुरुत symmetric form में बदल जाएगी किसमें बदल जाएगी symmetric form में हमेंसा symmetric form में change करके हर एक कूशन को अंजाम देंगे उसको उसकी अंतिम इच्छा तक पहुंचाएंगे symmetric form में change करके form कौशन दे रखी थी में बच्चे देखो ध्यान से दे रखी थी कौन सी फॉर्म asymmetric form दे रखी थी है इसको किसमें बदल दिया symmetric form में हर एक कूशन symmetric form में change करना होगा आई होप क्लियर आई होप क्लियर कमेंड करके बताओ सर्जी क्लियर हुआ कि नहीं हुआ बाते समझ में आ गई बाते समझ में क्या स 12ăm कि एपनी तो कि चलो है ठांसे देखना आगे कहानी आगे कि राम कहानी क्या है आ अब अग्ली किलास में अपनी स्टार्ट करेंगे point कना में मेरे बच्चे देखना ध्यान से बहुत इंट्रेस्टिंग पॉइंट है आगे की राम कहानी होगा एप्लीकेशन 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 आफ लाइन अपन लाइन के एप्लीकेशन पढ़ने वाले है इसमें जो पहली एप्लीकेशन होने वाली है जो पहली एप्लीकेशन होने वाली है एंगल वि क्या है जितना मैंने तुमको पढ़ा दिया है इक्वेशन आप इस्टेट लाइन वेक्टर फॉर्म कार्टिसियन के दो फॉर्म एक सेमेट्रेक एक एसेमेट्रेक आपको रिवाइज करके आना है अब अपन इसके एपलिकेशन पढ़ेंगे पहरा एपलिकेशन होगा एंगल मझा दो लाइन के बीच में एंगल कैसे find out करोगे ये पढ़ाओंगा उसके बाद में क्या पढ़ाओगे फिर इसके भी अपलिकेशन होगे दोनों लाइन पर पेंडिकुलर हो जाए तो क्या होगा दोनों पैरलल होजाए तो क्या होगा और बात क्लिर होगा ये पढ़ेंग फिर पढ़ेंगे मेरे बच्चे, short test distance पढ़ेंगे, क्या पढ़ेंगे, short test distance, एक point होगा, एक line होगा, image point पढ़ेंगे, फूटा perpendicular पढ़ेंगे, एक fixed point से एक line के पीछ की perpendicular distance निकालना पढ़ेंगे, and so on, सारी चीजें आपको आने वाली है application में, लेकिन आप इसके fundamentals से, इसको revise करके आएं, क्या मेरी बास समझ माया, गरोप अंडे बटा हाजी लगाने आगे तुम, है, बहुत बड़ी है, सांदार, सांदार, ठेक है बच्चो, thank you, बोलो, clear है, समझ मेरा, comment करके बताओ या, और सां, comment करके बताओ, बोलो, मौसम यादो, लेगा है, मंडे को मिलेंगा सिदे, लेगा, बिटकल की क्लास ओफ हो गई थी, इसलिए, क्योंकि कल में इत तबित्वा, खराब हो गई थी, इसलिए आफ है, बाकि आफ नहीं रहेगा, तो संदे दमारा आफ रहेगा बस, ओके बेटा गवरो, ठीक है, ठीक है, ठीक है, कोई नहीं, कोई नहीं, कोई नहीं, ठीक है, आज का ससन यहीं तक रखते हैं, आप रिवाइज करके आए, ठाड़ा भाय भाय, जहीं रहेगा, इसलिएक है,